Hello everyone, सभी गुरा मुश्क्यार, बहुत दो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल Art of Revening में एट्समें सेंजेसिंग और इतनी एट्रीटर बहुत दो स्वाइब करता हूं सभी का काफी सारे बच्चों की क्वारी दा रही थी कि sir, RRB जो प्रिलिम्स भी हुआ है, RRB प्रिलिम्स का कॉट ओफ क्या रहा है sir सर आप कॉट ओफ की नहीं बताते हैं sir, आपके चैनल पर कभी डिसक्रसी नहीं होता है sir Sir, mains au Prilims में इसे आप कैसे करेऋ follow 있어요, MRP Pio का विप्पर को था हूआ है 12-13 को, cm कलक का is prilims द joining ०ा रही दिया था कि जुलाही फेस्टिवल सीजन आपका स्टार्ट हुता है, Prilims mainsiti boss dramas अपने रहे चलेखां सर मेंस पढ़ते वे चलेगा सर उसके लिए रहा थोड़ी असान है जो सोचेगा किया मैं रिजल्ट के बाद पढ़ूँगा या प्रिलिंस के बाद पढ़ूँगा तो सर उनके लिए रहा थोड़ी मुश्किल होने वाली है सर तू भी वेरी ओनेस्ट अब अगर आप एग्जाम देने जाएंगे सर और सोचेगा प्रिलिंस के बाद में मैंस के बढ़ूँगा तो सर एक तरीके से यह एक्स्पियेंस लेने काम होगा है कि मैंस के एक्जाम होता कैसे है जो एक सच्चा एस्पियेंट होता है जो सच्चा विध्यारती होता है तो सर वो शूरू से ही मैंस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हैं फटा पर दो तीन बाते हैं मैं अपने बारे मैं आपको बता देता हूं मैं आपको on academy पे भी पढ़ा रहा हूं जिसमें भी मेरी classes चल रहे हैं सुबह दस बजे और इस particular session में लोग करते हैं आपका mock test कर रहे हैं करनी चाहिए सर मेरे तो 52 attempt है मेरे तो 50 attempt है उससर सबसे पहले तो यह बास समझ लीजिए prelims का cutoff जो decide होता है उसके बहुत सारे parameters है सर जैसे for example कुछ parameters में आपको बदाता हूं example के तोर पे आप बोलेंगे सर number of vacancies कितनी है सर vacancies ज्यादा होती है तो cutoff थोड़ा drop हो सकता है हो सकता है सर अब होगा ही guarantee हो सकता है ठीक है number of vacancy ठीक है इसके बाद आता सर आपका number of applicants इतने applicants ने form भरा है सर यह बहुत important factor होता है सर उसके बाद सर paper का difficulty level क्या था सर आपने देखा होगा कि सर कभी कभी किसी किसी shaping paper tough भी आ जाता है ना सर तो difficulty level कभी impact पड़ता प्लस average attempt क्या रहा जितने आपको students लेने है उसके आपसे average attempt क्या रहा किस particular number के आसपर cutoff रखी जाए कि उतने number of sufficient number of students के आप selection कर पाए means के लिए तो सरी बहुत सारे parameters है ना सर और RRB का तो थोड़ा cutoff predict करना orbit officer क्यों को statewide cutoff आती है सर अब statewide cutoff आती है तो सर किसी states पे अगर vacancies कम है applicants जादा है तो simple सी बात है कि cutoffs तो बड़ेगा बड़ेगा तो बहुत सारे parameters है बट एक चीज़ा आप समझीए अगर यदि आपका attendance मानने के चली किसी 48, 50, 52, 54, 55 जितना भी ऐसा आप अपना काम कर चुके आपने जो भी कर रहा था आपने आप कर दिया अब result आपके हाथ में कोई भी कट-off प्रेडिट नहीं कर सकता है यह बास समझ लेजी जो कट-off प्रेडिट कर रहे है बगवान जानते कि space पे वो करते है ठीक है सर कि मेरा मानना यह है कि अगर मैं आपको एक certain number बोल दूगी जिसके 52 attempt है वो mains की तैरी कर लो इसका मत अब 52 से नीचे वाले मत करो ऐ कि कट-off 52 ही जाएगी, 50 नहीं जाएगी, 49 नहीं जाएगी तो यह प्रेडिट ही कर सकता है अगर आप cut-off की base पे decide करते हैं कि सर हम मतले किसी के बताने की base पी कि अब त्यारी करें है ना करें सबसे बड़ी गलतिया भी ही कर दें सर क्यों आप वेट करते है फिर रिजल्ट का है ना यह आपके attempt कम होते हैं तो आप सोचते हैं मेरा तो निकले गए नहीं और by chance अगर आपका निकल जाता है तो सर आपके 15-20 दिन बरबाद हो जाते हैं आप देखेंगे कि उसकी responsibility लेने कोई नहीं आएगा अगर cut-off किसी की बताई हुई expected cut-off के आसपास आ जाती है तो सर सब आ जाते हैं सर लाइफ की देखो मैंने जो बोला था वही हुआ बड़ जब cut-off गलत होते हैं तो दिक्कत थोड़ा हो जाती है ना सर तो बैटर ही कि आप इन सब चीजों के चक्कर में पड़े ही ना पहले दिन से अपने पर्थम दिवरस से ही आप अपने प्रिलिंस और ज्योन के चक्कर में भी बच्चे फास जाते हैं तो आपको समझनार क्या है सर आपने पेपर दे आपका काम हो गया नाउमेंश की तैयरी करो सर क्यों मेंश की तैयरी करें तो यूसफुल है आप मेंश की तैयरी शूरू से कऱ falling अछी बात है पहली बात तो प्रिलिंस की ब में काम आएगी, IBPS, PYL, उसमें काम आएगी, sir, क्योंकि में इसका syllabus का level उपर नहीं चो होता, sir, banking में, लेकिन, sir, basic तो safe सबका same ही है, na, difficulty level बढ़ेगा, तो जितने भी बच्ची यहां पर मौझूद है, sir, सभी को मेंस की त्यारी शुरू कर देनी चाहिए, चाहिए, आपका attempt कुछ भी रहा हो, हो जाएगा, बहुत अच्छी बात नहीं होता, तो sir, आगे की त्यारी करो, है न, वो मेंस आपका आगे काम आएगा, प्लेस अपनी गलतियों से सिखो, कि हम क्या और बैतर कर सकते थे, कौन सा topic, कौन सा subject हमारा भी है कि जिसमें बैतर काम कर सकते हैं, तो आपसे प्रण ले लिजिए, कि expected cut-off के चकर में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है सर, अपना paper लेकर करेंगे, सीधे mains की तरी करेंगे, जो शुरू से हो नहीं चाहिए, आई और पहला point आपको clear हो गया हो, ठीक है सर, next point आपका है सर, mains of prelims आप में कैसे करें, सर, ये बड़ा दूइदा बाला परशन है, है न सर, अब है क्या system सर, समझे ना, कुछ बच्चों का 12 और 13 अगस्को paper है, RRB का किसी का 19 को है, उसके बाद आपका, एड में आपका, RRB का 26 को, RRB सुरी आईबी पेस का लग्का prelims हो जाएगा है ना सर, और नेक्स्ट वीक में फिर उसके बाद आपका RRB P.O.M.A.S है, चांस है कि RRB P.O.M.A.S भई थोड़ा आगे एक्सेंट हो सकता है, चांस है, बट गरंटी नहीं है, कि आपने दिखा होगा कि आगरा कि किसी exam center में थोड़ा issue हुआता है ना, तो वो तो खैरा अभी IB P.O.M.A.S decide करेगा, खैरा, तो बट दोनों चीज़ों को balance करके चलना अपने को, सब कुछ इस तरीके से कर सकते हैं, मान के चलिए, जिनका प्रिलेंस का paper है, जो ने फॉर्म वगरा, फिल के RRB के लागा, उनको daily, प्रिलेंस का एक मौक तो देना है, एक मौक तो आपको प्रिलेंस का daily देना ही देना है, ठीक है, दो भी दे सकते हैं, बट दो से ज्यादा कभी गलती से मत दीजिएगा, एक देंगे more than sufficient है, ठीक है, बट एक के साथ करेंगे कैसर, उसको proper आपको analyze करना है, कि हमारी क का मौक दे रहे है, 45 मिनिट्स में आपने मान किजिए रहे, 75 कोशन देना है, उसमें दो आपको wrong हो गए, पहले हम उनको चेक किजिए गलत की हुए, पर जो remaining 5 कोशन आपके बच गया, उनको attempt कीजिए, सर, क्यों, सर, अगर उसी type के कोशन अगले मौक में repeat होता है, फिर सो न मैं आपको पहले ही बताया था कि, भाई, पॉसिबिलिटी पर थोड़ा काम कर रहा हूं, बोला था ना, कि दो-दो पॉसिबिलिटी बनानी चाहिए, मिन्स में मिनिमम, तो आपने देखा कि पेपर में पॉसिबिलिटी वाले सुशन काफी देखनी को बिले थे, आर आर बी क इसको मैं थोड़ा ब्रश अप कर लेता हूं, तो एक मौक आपको डेली देना है, मिनिमम, मैक्सिमम दो स्यादा नहीं देना है, जो भी टॉपिक में आपको दिखके तो उस टॉपिक को कर लो, ठीक है, साथ में पॉसिबिल और दिखके आप कर सकते हो, ठीक है, और जो टॉ रिजनिंग में आपका पॉसिबिल का सेट हो गया, तो इसको कुछ चरीके साप कर सकते हो, ठीक है साथ में, मेंस के लिए सर क्या कह सकते हैं सर, मेंस कैसे करें सर, मेंस के लिए आप अभी एक कर सकते हो, सर, हफते में दो दिन मेंस का समोख लगा लो, ट्वाइस इन वीक, अ 19 को यह वो लगा सकते हैं तो थोड़ा सा आपको time management करना पड़ेगा इसमें क्योंकि मेंस है तो सर अभी GA भी पढ़ना है कम्पूटर तो काफी बच्छे हाथ के लगाते हैं एंड में जाकर के पढ़ते हैं यह ना यह कम्पूटर गेम चेंजर आपको पता है गेम चेंजर अरुन्दा सेंस कट-off बॉर्ट डाउन जाता है पेपर का difficult level अरुन्दा में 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 हिल जाता है समझे लोड़ा अपको अच्छे से मालू है क्योंकि इसमें थोड़ा वास्ट से लिए बता है छे नहीं साथ से आट मेने तक कभी पूछ लेता है तो मेंस में आप डेली सर वन आर तो कम से कम जीए को देना पड़ेगा सर आपको अपको कंप्यूटर नहीं पड़ा तो 30 मिनिट कम से कम कंप्यूटर के लिए निकालने पड़ेंगे भाई निकालने पड़ेंगे सर कोई option हमारे पास नहीं है साथ में आप क्या कर सकते हैं मेंस का मौक तो लगा रहे हैं देली तीन से चार पजल होगी मेंस लेवल यह आपको करना है ठीक है और साथ में क्या कर सकते हैं मिस्लिनिस portion में अर्थमेटिक होगा आपका Q1 Q2 होगा है अर्थमें में आपको करना है ठीक है critical के खास वर पर धाल रहा है critical इजनी भी important है क्यों sir क्यों sir क्योंकि sir paper इस बार आपको पता है पांस से चे कुछिन critical इजनी के आता है 40 कुछिन 50 नमर के मता 1.5 लगो 10 नमर का critical आता है अर्थमें आपका पास वर इस 20% वर इस critical की भी है उन टॉपिक को रिवाइस करना स्टार्ट कर देए basic complete हो जाना चाहिए sir यह उनके लिए इनका basic complete है जिनका भी basic की complete नहीं है और अभी सोच रहें कि result आने के बात पड़ेंगे तो sir दिक्कत हो सकती है आपको फिर आप एक अलमभव लेनी के तौर पे जारे paper देनी कि मैं आपको इमानदार से बता हूं तो time distribution थोड़ा important है sir आपका कि time आपको कैसे manage करना पड़ेगा example के तौर पे मान के चाहिए आप सबका अलग अलग देखो sir पड़ने का time होता है मेरा मानना है कि quality steady होनी चीक quantity नहीं 15 गंटे पड़ रहो 20 गंटे पड़ रहो फैदा नहीं है 8-10 गंटा पड़ो बट quality steady होनी चाहिए एक गंटा पड़े हो 5-10 गंटा पड़े लिया ठीक है इस तरीके सा लगा था long hours में बैठ सकते हो ठीक है बट लेकिन जब आप मौक दोगे तो आपको proper बैठना पड़ेगा ठीक है सर तो सर आपको कुछ इस तरह के इस बान के चले को पीचा 10 गंटा पड़ था 10 hours तो उसमें आप इस तरह के से डिवाइट करो इसको 7 hours आप कर दो इसको means और 3 hours कर दो इसको प्रिलिंस 3 भी नहीं मैं कौंगा 2 hours, 2 गंटा भी चलेगा 2 hours के लिए उसको 7.5 कर सकते है ऐसा भी चल सकता है तो यह अपने according इसको आगे पीछे कर सकते है उसमें कोई hard and fast रून नहीं रहेगा प्रिलिंस में बहुत जादा क्योंकि त्यारी आपके उसको brush up करना स्पीड बढ़ानी है ठीक है सारा कहल मेंस का है कि सबका मेंस आपको one by one देना है ठीक है तो यह सब time distribute कर सकते कि मेंस और पिलिंस साथ कैसे कैसे करें ठीक है जो अगला portion था कि मेंस की तारी कैसे करें वह मैंने आपको इसी में बता दिया मेंस का मौक लगाई है ठीक है वान आर जीए डेली आपको पढ़ना पढ़ेगा सर वह पढ़ने वाले बच्चे शुरू से भढ़ रहा है उनका revision चल रहा है और डेली बेस पे अगास मंत का चल रहा है अब जिरों ने नहीं पढ़ा वो परेशान होंगे सर चे मैंने का PDF कर ले गया यह वाला PDF कर ले गया सर वो दिक्कत वाली बात है सेम computer का भी मैंने आपको बोला था हिंदिक language सब्जेक्ट नहीं है जैसे English है वैसे Hindi है जो भी language आप चूज करें उस particular language का भी आपको प्रेटिकलर लैंग्विज का भी आपको प्रेटिस करना स्थार्ट करना पड़ेगा मौक लगाएंगे इसमें थोड़ा सा बागी चीज़े कम करते हैं जैसे पाजलो डियाए को थोड़ा कम कर सकते हैं तीन चार की जगा एक दो कर लो कि वह काफी सारी चीज़े मौक में हो जाती है ठीक है सर तो time distribution का थोड़ा ध्यान रखेगा इसको बढ़ा भी सकते हैं तो उसको तो आप 9-3 ऐसा भी कर सकते हैं वह आपके उपर depend करता है ठीक है सर वाट एक चीज़ और मतर एक चीज़ में आपको दुबारा बताना चाहूंगा cut off के चकर में नहीं पड़ना है मेंस सर चूरू से सात में लेकर आप चलाएंगे ठीक है अपने उपर आपको वगोसा रखना उर जो गल्टी है हमसे हो जाती है ठीक है सर जानके तो को नहीं करता और हो जाती है उसपर चिंदन करना है, ठीक है इसको ठीक करना है कि आगे से वो दुबार रिपीट ना हो concept के साथ पढ़ाई करने है, trick के साथ नहीं trick, दुखी कर देगी सर आपको prelims हो, अभी देखी लिए आपने mains में और जादा प्रेशान हो जाएंगे ऐसे ठीक है रहा सर, तो I hope आपको चीज़ समझ में आ गई होंगी, ठीक है छोटे session में मैं आपको काफी सारी बाते बता दी है ठीक है, इस पर focus कीजिए इसको अपने G1 दिन चरिया में लागू कीजिए, और कोई दिक्कत आती है आइस के इस session में सभीको नमश्काब दया लगए अपना और family का keep practicing, keep doing hard work, भैरेट करता रही है आपका नाम रोशन कीजिए, मिलते हैं, बाबबै, टेक केर, दया लखेएगे